हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंटेशन कैसे क्रिएट करेंगे। तो आज के इस वीडियो का टारगेट है कि आपको एक बेहतरीन जो डॉक्यूमेंटेशन साइट है वो बनाना मैं बताऊं। डॉक्यूमेंटेशन वेबसाइट बनाने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। पहला जो आपका आप देख सकते हैं यहाँ पे Hugo है और सेकेंड ऑप्शन है एम के डॉक्स। तो दोनों ही बहुत ही पॉपुलर हैं, बहुत ही ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं। Hugo जो है ये और भी कई चीज़ों में यूज़ होता है डॉक्यूमेंटेशन के अलावा, जैसे कि नॉर्मल वेबसाइट बनाने के लिए। जो मेरा लास्ट वीडियो था Hugo के ऊपर ही था, तो आप यहाँ आई आइकॉन पर क्लिक करके देख सकते हैं कि Hugo कैसे यूज़ करते हैं। बेसिकली मैंने बहुत ही बेसिक बिगनर गाइड बनाया था उसमें। अगर आपको नहीं पता है Hugo कैसे यूज़ करते हैं, कैसे स्टार्ट करें उसमें प्रोजेक्ट, तो ये वीडियो आप जरूर देखें। इसमें आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी कि आप अपना Hugo का प्रोजेक्ट कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन हमारा जो है ये एम के डॉक्स, ये बहुत सारी जगहों पे यूज़ होता है, बहुत सारी कंपनियां यूज़ करती हैं इसको और काफ़ी अच्छा भी है ये। मुझे ये दोनों ही पसंद है, लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ Hugo की बात करेंगे और Hugo में डॉक्यूमेंटेशन साइट कैसे बनाते हैं इस पे बात करेंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि एम के डॉक्स में किस तरीके से क्रिएट करेंगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि अगर आप एम के डॉक्स के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो मैं जरूर बनाऊंगा। फिलहाल शुरू करते हैं वीडियो Hugo के साथ और मैं बताता हूं इसमें किस तरीके से डॉक्यूमेंटेशन साइट बनाएंगे। सबसे पहले तो आप जाकर के अपना जो प्रोजेक्ट है वो सेटअप कर लीजिए। अगर आपको नहीं पता है तो मैंने पहले ही बताया कि आप यहाँ आई आइकॉन पे क्लिक करके देख सकते हैं किस तरीके से सेटअप करते हैं। जल्दी जल्दी मैं यहाँ पे आपको एक बार और बता देता हूँ। पहले मैं अपने फोल्डर के अंदर जाता हूँ जहाँ पे मैं अपने प्रोजेक्ट्स रखता हूँ। इसके बाद यहाँ आकर के मैं अपना Hugo का एक नया साइट क्रिएट करता हूँ, new site, Hugo new site. और इसके बाद यहाँ पे माई डॉग करके एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करता हूँ और इस तरीके से मेरा प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया। सी डी माई डॉग करता हूँ और इसके बाद मैं इसको ओपन करता हूँ वी एस कोड में। तो यहाँ पे जो मेरा प्रोजेक्ट है वो ओपन हो चुका है। तो Hugo के वीडियो में इन सारे फोल्डर्स और फाइल्स के बारे में बता चुका हूँ, आप उस वीडियो को जरूर देखें अगर आपको नहीं पता है कि Hugo कैसे यूज करते हैं। तो चलिए सबसे पहला काम करते हैं थीम सेलेक्ट करने का। Hugo की साइट पे आएंगे, यहाँ थीम्स के अंदर आएंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे थीम्स देखने को मिलेंगे। तो बेसिकली क्या है कि जो डॉक्यूमेंटेशन साइट होती है उनके लिए थीम्स कुछ स्पेशल थीम्स होती हैं। आप नॉर्मल थीम्स यूज करेंगे तो वो रीडेबल नहीं होंगे। और जैसा कि आप देखते होंगे कि जो डॉक्यूमेंटेशन साइट होती है उसमें कुछ अलग तरीके का होता है, साइड में मेनू होता है, बीच में कंटेंट्स होते हैं, प्लस उसमें जो कोड्स की फॉर्मेटिंग होती है कुछ अलग तरीके की होती है। तो इस तरीके के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स उसमें दिए रहते हैं। तो अगर हमको वो सारे फीचर्स चाहिए तो उसके लिए हमें डॉक्यूमेंटेशन स्पेसिफिक थीम ही चूज करना होगा। यहाँ पे आएंगे टैग्स में, यहाँ साइड में अगर देखेंगे तो यहाँ पे आपको टैग्स देखने को मिलेगा और यहाँ नीचे आप देखेंगे डॉक्यूमेंटेशन करके एक टैग है जिसके अंदर ट्वेंटी फोर थीम्स है। इस पे क्लिक करेंगे तो आपको ये सारे थीम्स देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बहुत सारे थीम्स दिए गए हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंटेशन के लिए। नॉर्मल सिंपल सा आप देखेंगे विस्पर करके एक थीम दिया गया। तो यहाँ नीचे देखेंगे कुछ इस तरीके का ये दिखेगा, यहाँ पे इसका प्रीव्यू दिया गया है। तो चलिए इसी थीम को लेकर के हम अपना जो साइट है वो बिल्ड करते हैं। यहाँ देखेंगे इंस्टॉल थीम किस तरीके से कर सकते हैं, आप क्लोन कर सकते हैं डायरेक्टली इसके रिपोजिटरी को, या फिर इसको डाउनलोड करके थीम्स फोल्डर के अंदर रख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ इसको डाउनलोड कर लेते हैं और यहाँ कोड पे आकर के डाउनलोड जिप कर लेते हैं। तो यहाँ डाउनलोड हो चुका है। तो अभी चलते हैं अपने डाउनलोड फोल्डर में देखते हैं। यहाँ पे आएंगे और यहाँ डाउनलोड्स के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है। अभी इसको हमको कॉपी करना अपने प्रोजेक्ट के थीम्स फोल्डर के अंदर। हमारा प्रोजेक्ट जो था वो माई डॉक है, इसके अंदर आएंगे, यहाँ पे थीम्स फोल्डर है, यहाँ पे ला करके इसको कॉपी पेस्ट करेंगे। इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ मैं यहाँ पे, और मैं इसके नेम में से मास्टर हटा देता हूँ। ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप थोड़ा अच्छा करने के लिए रख सकते हैं। तो इस तरीके से ये आपका जो थीम है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि अगर कोई भी आप Hugo का थीम डाउनलोड करते हैं तो उसके साथ उसका एग्जाम्पल साइट आता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं एग्जाम्पल साइट दिया गया है और यहाँ पे इसकी आपको कॉन्फ़िगरेशन फाइल भी देखने को मिल रही है। इसके अलावा बाकी के जो कंटेंट्स हैं वो भी आपको देखने को मिल रहे हैं। तो आप डायरेक्टली इनको कॉपी पेस्ट कर सकते हैं इसके पेरेंट फोल्डर में जा करके और इसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो कॉन्फिग डॉट फ़ाइल आपकी जो है, जो डिफ़ॉल्ट वाली है, वो रिप्लेस हो जाएगी इस न्यू वाले फाइल से। या फिर अगर आप कमांड लाइन यूज़ करना चाहते हैं तो आप कमांड लाइन के जरिए भी कॉपी कर सकते हैं। सी पी हाइफन ए और I guess themes और एग्जाम्पल साइट के अंदर के सारे कंटेंट्स को कॉपी करना है आपको करंट डायरेक्टरी में। और यहाँ प्रेस करेंगे इंटर। ओवरराइट करने का ऑप्शन दे रहा है कि जो डिफॉल्ट डॉट एम डी है उसको ओवरराइट करना है, यस प्रेस करेंगे। टीएमएल फाइल को भी ओवरराइट करना है और बाकी जो फाइलें ओवरराइट करने लायक नहीं थी उनको डायरेक्टली प्लेस कर दिया। तो अभी हम फोल्डर के अंदर जाएंगे तो यहाँ देखेंगे जो कंटेंट्स के अंदर बाकी जो डेटा थे वहाँ से डॉक्स के आ गए हैं। इसके अलावा स्टैटिक के अंदर भी आपका जो फाइल था वो कॉपी हो गया है। इतना हो जाने के बाद अब हमें आकर के एडिट करना अपनी साइट को। तो पहले तो इसको ओपन करते हैं किसी एडिटर के अंदर। तो मैं ओपन करता हूँ अपने वी एस कोड के अंदर। आप, आप अपनी पसंद का कोई भी एडिटर चूज कर सकते हैं। साइट को मैंने वी एस कोड के अंदर ओपन किया है तो आप देखेंगे कॉन्फिग डॉट फ़ाइल है। इसके अंदर जो डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन है वो ऑलरेडी आ चुकी है क्योंकि हमने जो एग्जाम्पल साइट है वहां से कॉपी किया है। कंटेंट्स के अंदर भी हमारा डेटा पड़ा हुआ है और डॉक्स के अंदर डॉक्स है सारी। अभी चलते हैं हम रन करते हैं अपना जो लोकल सर्वर है Hugo का, वो Hugo server hyphen capital D enter press करते हैं तो यहाँ पे दे रहा है Hugo whisper theme not found. Basically इसका मतलब क्या है कि अगर आप इसको कॉन्फ़िग फाइल के अंदर आएंगे, ये थीम जो है इसे नहीं मिल रहा है, तो क्या हो सकता है कि इसका या तो नाम गलत हो, जो थीम फोल्डर है इसके अंदर ये जो नाम है वो नाम दोनों डिफरेंट हो, या फिर कुछ और रीजन हो सकता है। लेकिन हमारे केस में जो ये नाम है और ये नाम दोनों सेम है तो प्रॉब्लम क्या है, जो ये थीम डायरेक्टरी है ये बेसिकली एक डायरेक्टरी अप जाकर के सर्च कर रहा है। तो इसको फिलहाल के लिए कमेंट कर देते हैं, कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हमारा जो लोकेशन है थीम्स डायरेक्टरी का वो करेक्ट है, तो यहाँ पे अलग से मेंशन करने की जरूरत नहीं है। और अभी आकर के हम यहाँ पे अपना Hugo सर्वर ऑन करेंगे तो हमारा जो सर्वर है वो स्टार्ट हो जाएगा। और अब चलते हैं ब्राउजर में और यहाँ टाइप करते हैं लोकल होस्ट थर्टीन थर्टीन, तो हमारा जो साइट है वो आप देखेंगे लॉन्च हो गया। तो ये हमारा होम पेज है बेसिकली, जो इंडेक्स डॉट एम डी है जो हमारा यहाँ पे पड़ा हुआ फाइल है। और अगर आपको डॉक्स एक्सेस करना है तो डॉक्स पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो डॉक्स वाला फाइल है, जो यानी कि जो इस फोल्डर के अंदर जो फाइल है, डॉक्स के अंदर जो फाइलें हैं, वो आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। इंस्टॉल Hugo पे क्लिक करेंगे, इंस्टॉल थीम्स पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका जो कॉन्फ़िगरेशन है आप देखेंगे जो डॉक्यूमेंटेशन है वो सारा आ गया है। और अगर आपको चेंज करना चाहते हैं तो अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, यहाँ से हेल्प ले सकते हैं, अपने साइट के अकॉर्डिंग कॉन्फ़िग डॉट एम फाइल में आकर चेंजेस करेंगे, जैसे बेस यूआरएल अगर हमारे केस में कुछ और चेंज होता है तो हम उसको यहाँ चेंज कर देंगे, टाइटल चेंज कर सकते हैं, माई डॉक कर सक कर देते हैं हम। थीम्स आपका वही रहेगा, बाकी के जो मेन मीनू ऑप्शन है जैसे कि आपका होम और डॉक्स है, तो यहाँ पे होम और डॉक्स दो मीनू है। अगर तीसरा मीनू भी आपको क्रिएट करना है तो यहाँ आकर के तीसरा मीनू क्रिएट कर सकते हैं। वेट बेसिकली क्या है कि आपका कौन सा मीनू पहले आएगा कौन सा बाद में आएगा वो डिसाइड करता है। अगर यहाँ पे हेल्प क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पे हेल्प मीनू डाल सकते हैं या फिर सपोर्ट, और यहाँ रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे सपोर्ट आ गया। अगर इसको चाहते हैं सबसे पहले आए और ये वाला जो है, ये वाला लास्ट थर्ड नंबर पे आए और ये वाला सेकंड नंबर पे आए, तो इसको इस तरीके से कर देंगे तो आप देखेंगे होम सपोर्ट एंड डॉक हो गया है। तो यहाँ पे ऑर्डर का कोई मतलब नहीं है अगर इसका वेटेज जो है वो डिफरेंट है तो। तो यहाँ से आप वेटेज वगैरह चेंज करके अपने डॉक्यूमेंट के मीनू को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारी जगहों पे है जहाँ पे आप वेटेज का यूज़ कर सकते हैं मीनू को अरेंज करने के लिए। इसके अलावा यहाँ पे पैरामीटर्स है आपका जो एनालिटिक्स वगैरह ऐड करने का ऑप्शन दिया गया, बाकी पैरामीटर्स भी आपका इसमें दिया गया, मेटा टैग वगैरह जैसा दिया गया है। तो ये तो बेसिकली आपका जो मेन साइट है उसकी सेटिंग्स के बारे में है। आप डॉक्स में गए तो अगर आपको इसमें कुछ चेंजेस करने हैं या फिर कुछ नया पेज ऐड करना है तो किस तरीके से करेंगे। अभी ये जो फोल्डर्स हैं इनको आप डिलीट कर सकते हैं या फिर इसमें नया फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। गेट स्टार्टेड करके हमने क्रिएट कर दिया। इसके अंदर एक नया फाइल क्रिएट करता हूँ underscore index dot M D, और यहाँ पे जो पहला लाइन लिखेंगे, जो हेडर डालेंगे वो आपका किसी एक साइट से कॉपी कर लेंगे किसी एक जगह से, और इस तरीके से उसको कॉपी कर लेंगे और इसके अंदर ला करके पेस्ट कर देंगे। यहाँ जो टाइटल लिखेंगे यही टाइटल आपका मेनू में आएगा। तो अगर आपका यहाँ लिखते हैं गेट स्टार्टेड तो वहाँ पे आपका जाएगा। यहाँ इसका वेटेज चेंज कर देते हैं सेवन, और यहाँ साइट पे आएंगे, रिफ्रेश करेंगे इसको तो यहाँ अभी भी नहीं आया। तो बेसिकली इसका क्या है इसमें प्रॉब्लम, जो थीम है इसमें अंडरस्कोर इंडेक्स नहीं लेगा, इसमें इसमें सिर्फ और सिर्फ इंडेक्स देंगे। जैसे कि यहाँ एग्जांपल के अंदर देखेंगे, बाकी थीम्स के अंदर देखेंगे डायरेक्टली इंडेक्स रखा हुआ है, अंडरस्कोर इंडेक्स नहीं रहेगा। तो यहाँ पे डायरेक्टली इंडेक्स कर देंगे और आप देखेंगे यहाँ पे आ गया गेट स्टार्टेड करके। अब इसके अंदर आपको जो भी अपना डॉक्यूमेंटेशन का पार्ट लिखना है, जैसे कि आप लिखना चाहते हैं कि अपडेट ओ एस, आप पहला हेडिंग डालेंगे मान लीजिए इंस्टॉलेशन करके, उसके बाद आपने डाला कि update your system, third heading update system, and then अगर हम कुछ कमांड्स लिखना चाहते हैं और यहाँ पे कमांड्स हम लिखते हैं सूडो एपीटी अपडेट। अगर ये डॉक्यूमेंटेशन लिख रहे हैं हम किसी लिनक्स मशीन के लिए तो इस तरीके से अगर हम कमांड्स देते हैं कि सूडो एपीटी अपडेट लिखना है हमको, ये जो लाइन है, ये जो इंस्ट्रक्शंस इस तरीके से लिखने हैं, और यहाँ आकर के आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। लेकिन अभी ये कुछ ज़्यादा अच्छा लग नहीं रहा है, तो इसके लिए क्या करेंगे, जो हमारा ये कमांड है बेसिकली इसको हम रैप कर देते हैं जिस तरीके से मैंने markdown में बताया था, और यहाँ पे बता देते हैं किस लैंग्वेज में ये है, और ट्रिपल बैकटिक से इसको क्लोज कर देते हैं। अभी रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से बन के आ गया। इसी तरीके से जो इसमें दिए गए हैं बाकी चीज़ें आप यहाँ देख सकते हैं।
यहाँ पे इस तरीके से ये यूज़ किए गए हैं। आपका markdown यूज़ करेंगे इसमें 100% जो markdown के जो सिंटेक्स होते हैं वो इसमें यूज़ करेंगे और आपका जो डॉक्यूमेंटेशन है वो प्रॉपरली बन के तैयार हो जाएगा। अगर आपने पहले से उसको बना करके गिट रिपोजिटरी वगैरह में डाला है तो उसको डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। सिर्फ ये ऊपर की जो तीन चार लाइनें होती हैं इनको आपको एक्स्ट्रा ऐड करनी होती है हर पेज में, और उसके बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाता है। और जैसा कि बताया, अगर ये आपको सबसे टॉप पे चाहिए तो इसका वेटेज बढ़ा दीजिए, यहाँ पे वेट सेवन की जगह इसका वेट वन कर दीजिए तो ये ऊपर चला जाएगा। अगर किसी और पोजीशन पे चाहिए तो उसी हिसाब से आप चेंज कर दीजिए, इसका पोजीशन चेंज होता रहेगा। तो इस तरीके से आपने देखा कि कितना आसान है कोई भी डॉक्यूमेंटेशन बनाना। आप इजीली कोई भी इसमें से थीम चूज कर सकते हैं जो आपका Hugo की साइट में दिया गया है। इसमें से आपको जो थीम पसंद आती है आप वो यूज़ कर लीजिए। पर्सनली मुझे ये थीम भी काफ़ी पसंद है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसका डेमो देखेंगे तो ये काफ़ी अच्छा दिखता है, बहुत ही पॉपुलर थीम है ये। और जब आप इसको यूज़ करने जाएंगे, इसको होम पेज पे जाएंगे तो यहाँ पे इसको किस तरीके से यूज़ करना उसका पूरा डॉक्यूमेंटेशन दिया गया, किस तरीके से इसको डाउनलोड करेंगे और किस तरीके से इसको यूज़ करेंगे वो तो मैंने ऑलरेडी बता दिया है। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के इस बटन को दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटे के इस आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन एक्टिवेट करें। धन्यवाद।